तो गाइज अभी चौमीन और पास्ता का कॉम्बो बना रहे हैं और उसके लिए भी वाटर बॉयल हो रहा है देख लीजे और इधर पास्ता रखा हुआ है तो अभी बना के दिखाएंगे किस तरह से बनता है कॉम्बो तो देख लीजे इधर चौमीन निकाल के मैंने रख दिया है और इधर पानी भी अपना बॉयल हो चुका है तो बस अब चौमीन को डालेंगे पानी में और तुरत निकाल लेंगे ताकि वह ज्यादा गीला ना हो सके है कि अब चौमीन को भी वायल कर लिया है देख सकते हैं और इधर चौमीन को भी वायल कर लिया है देख लीजे और यह देखिए दोस्तों सब्जी डालने के लिए क्या क्या सब्जी डालेंगे इसमें पत्ता को भी दन्या बत्ता बीन सिम्ला मेच गाजा रादी सब्जी इसमें डालाएगा सब्जी को पहले कर ले रहे हैं उसके बाद यहां पर चौमीन और पास्ता हम डालेंगे तो खेप वाइस बनाएंगे थोड़ा थोड़ा करके एक साथ ही नहीं बनाएंगे विसे टेस्ट भी गड़ जाता है तो अभी सब्जी को अच्छे से थोड़ा सा फ्राइग कर ले र सब्सक्राइब कर देख सकते हैं आप कितना ही अमी लग रहा है देखने में और उमीद है कि खाने में भी उतना ही अमी होगा और अब दूसरा खेप चल रहा है कर देख सकते हैं कि किस तरह से फ्राइब कर रहे हैं दोनों हातों से एक में चमच रखा हूं और एक में जंजरा रखा हूं और फ्राइब कर रहा हूं और फ्राइब करने में मुझे बहुत मजा लगता है तो उड़ा उड़ा के फ्राइब करता हूं अपना चौमिन बना जारी है जैसा अब देख सकते हैं और आधा चौमिन बना दिया है चौमिन और पास्ता कोंबो और आधा बनाना वागी है देखिए इधर बना बना के रख रहे हैं अधर कडाही वगर रखता हुआ है यह सब मसाला होगे रडा रांस वह तो बस थोड़ा देर में बस चौमिन बना लेंगे उसके बाद फिर खाएंगे घरमा घरब सो गाइज अब चौमिन सर्फ कर रहे हैं और खाना जारी है चौमिन का और बहुत लजीज बना है दोस्तों जैसा दिक रहा है ठीक वैसा ही बना है और अभी हम खा भी रहे हैं जैसा कि आप देख स लगते हैं और बहुत मजा आ रहा है खाने में यार इतना लजीज चौमिन बना है कि एकदम पूछिये मत खाना पीना हो गया और पास्ता चौमिन का कॉम्बो खा लिये है और अब समय हो गया है पॉने दस घड़ी को यहां से सिप्ट कर दिये वहां पर तो गाइस आज का ब्लॉग को यहीं समाप करते हैं तो आई होप कि आपको यह चोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा अगर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लिजेगा मेरा इस्टाग्राम आइटी है संजीविस्टा08 तो चलिए कल एक ने ब्लॉग में मिलते हैं तब तक के लिए गुट नाइट बाइबाइट टेक के यार और रादे रादे